तो देखिए, आज हमने बनाई है राजस्थानी भरवा pyaj ki sabji, जो बहुत ही टेस्टी बनती है और बरसात के दिनों में अक्सर हम बाज़ार नहीं जा पाते हैं तो सब्ज़ियाँ इतना अवेलेबल नहीं हो पाती हैं। तो इसके लिए बेस्ट ऑप्शन है कि आप pyaj ki sabji बनाएँ, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए बना लेते हैं। हाय एवरीवन, जय Shri Ram, welcome to mystylefood। तो देखिए, मैंने प्याज भरवा बना रहे हैं, तो इसके लिए मैंने प्याज को छोटा-छोटा है जो उसको छील कर छील लिया है और अब मैं इसको धो लेती हूँ। और इसके लिए ना, इस सब्जी के लिए बेबी प्याज ही बहुत ही अच्छी रहती है, जो बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही इसमें इसका टेस्ट ही उभर के आता है। तो इस तरह से हमने देखिए इसको धो लिया है और अब हम इसको कट करेंगे। तो इसको हम ना फोर लेयर में कट कर लेते हैं। जिस तरह से हम भरवा बैगन बनाते हैं ना, कट करते हैं, उसी तरह से हमने इसके देखिए फोर पार्ट्स में कट कर लिया है और इसी तरह से हम सारा प्याज कट कर लेंगे। और इसके लिए ना बेस्ट यही रहता है कि आप छोटा बेबी प्याज ही लें, तो बहुत ही अच्छी आपकी सब्जी बनेगी। और फ्रेंड्स देखिए ये कट चुका है, तो अब इसको हम डीप फ्राई कर लेते हैं और इसे हमको करीब दो मिनट अच्छे से इसको फ्राई करना है, जिससे कि इसका जो लेयर है ना वो खुल जाएगा थोड़ा सा। और इस तरह से देखिए ये फ्राई भी हो चुका है और इसका लेयर भी खुल चुका है। और तो इससे ना मसाला इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और जिससे कि हमारी सब्जी में ये प्याज मीठी नहीं लगती है, थोड़ा सा मिठास रहता है जो इसमें। और ये मैंने कढ़ाई में पानी डाल दिया है, तो इसमें मैं दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर इसमें बॉईल कर लेती हूँ और कुछ मसाले डाल लेते हैं, जैसे कि हम इसमें लहसुन डाल देते हैं। और अब हम डालेंगे इसमें धनिया का डंठ, डंडियाँ होती हैं जो उसको डाल दिए हैं, काजू डाल दिए हैं चार पाँच पीस, प्याज कटा हुआ और थोड़ा सा साबुत हम मसाला डाल देते हैं, जावित्री, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और कुछ दो तीन हमने लौंग डाली है और अदरक एक इंच का टुकड़ा इसमें बॉईल कर लिया है। तो इसको निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने के लिए हम रख देंगे। फिर उसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं और कुछ मसाले हैं तो इसको देख लेते हैं। धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च को हमने पानी में घोल कर रख दिया है। मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है, इसमें हमने तेज़ पत्ते डाले हैं और ये जीरा है, कलौंजी है और थोड़ा सा हमने कसूरी मेथी को डाला है, हींग डाल दिए हैं थोड़ा सा, हरा मिर्च। और अब इसमें मसाला ऐड कर देते हैं और इसको हम दो तीन मिनट तक मीडियम आंच पर इसे भून लेंगे, जिससे कि इसका कच्चापन भी दूर हो जाएगा और इसमें से तेल भी इसका रिलीज़ होने लगेगा।
तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं नमक। तो स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देते हैं और इसे भून लेंगे। तो अब ये हमारा मसाला जैसे तेल रिलीज़ कर दिया है तो अब इस स्टेज पे हमने इसमें टमाटर और मसालों का जो था उसका पेस्ट हमने डाल दिया है और इसे भी हम मीडियम आंच पर ही भूनेंगे और ढककर रख देते हैं। करीब दो तीन मिनट हो चुका है और ये मसाला इस तरह से भुना हुआ है। तो अब इस स्टेज पर हमको डाल देना है इसमें दही। तो मैंने फ्रेश दही लिया है और ये टू टेबल स्पून हमने लिया है और इसको हम डाल दिए हैं और आँच को हमने मीडियम रखा है और चलाते हुए भी ही हमने इसको भूना है। तो देख लेते हैं और ये देखिए मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन गया है, तेल भी इसने रिलीज़ कर दिया है। तो अब इसमें हम ऐड कर देते हैं प्याज को और आप चाहें तो इसमें ग्रेवी भी कर सकते हैं। तो प्याज जैसे हमने डाल दिया है और ये इसमें हमने ये फ्रेश मलाई लिया है तो इसको भी हम डाल देते हैं और आँच को हमको मीडियम ही रखना है और अच्छे से हमको इसे भूनना है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा होममेड हमने गरम मसाला डाला है और इसको हम कवर्ड करके रख देंगे करीब पाँच मिनट के लिए। और देख लेते हैं तो देखिए इसमें मलाई भी मेल्ट हो गया है और इसको आप चाहें तो ग्रेवी वाला भी कर सकते हैं और ऐसे ही भी इसको मसालेदार बना सकते हैं। और ये हमारा भरवा प्याज बनके तैयार हो गया है। तो इसमें अब डाल देते हैं हरा धनिया और देखिए कितना जल्दी हमारी ये सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो इसे सर्व कर लेते हैं और फ्रेंड्स इसको आप रोटी पराठा के साथ खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी और टेस्टी लगती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। राम राम।